नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल gk point adda पे। तो दोस्तों, आज हम सभी akshansh एवं deshantar से संबंधित प्रश्नों को देखने वाले हैं। तो दोस्तों, ये इस वीडियो की पार्ट फर्स्ट है, जल्दी ही आपको पार्ट सेकंड भी देखने को मिलेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है,
निम्नलिखित में से कौन सा बृहद वृत्त का उदाहरण है? आपके ऑप्शन है कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा या आर्कटिक रेखा। सही जवाब है भूमध्य रेखा। अगला प्रश्न,
tropic of cancer यानी कि कर्क रेखा निम्न में से क्या है? आपके ऑप्शन है एक प्रकार का रक्त संबंधी बीमारी, कैंसर की रोकथाम का एक वैज्ञानिक उपकरण, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी akshansh रेखा, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण akshansh रेखा। आपका सही जवाब है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी akshansh रेखा। अगला प्रश्न,
कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है? ऑप्शन है 66, 90, 179 या 360। सही जवाब है 179। तो दोस्तों यहाँ पर किसी किसी बुक में 181 भी दिया होता है, क्योंकि वहाँ पे 0 डिग्री को भी काउंट कर लिया जाता है। तो दो 0 डिग्री अगर ऐड हो जाएंगे तो 181 सही आंसर होगा।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। देशांतरों की संख्या कितनी है? आपके ऑप्शन है 24, 90, 180 या 360। सही जवाब है 360। अगला प्रश्न, विषुवत रेखा के समानांतर कल्पित रेखाएं क्या कहलाती हैं? आपके ऑप्शन है akshansh रेखाएं, देशांतर रेखाएं, ग्रीनविच रेखाएं या मध्याह्न रेखाएं। सही जवाब है akshansh रेखाएं। अगला प्रश्न,
भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी दिए गए स्थान की कोणीय दूरी क्या कहलाती है? ऑप्शन है प्रधान देशांतर, देशांतर, akshansh या इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है akshansh। अगला प्रश्न, ध्रुवों की तरफ जाने पर akshansh रेखाओं के व्यास की प्रकृति कैसी होती है? ऑप्शन है या स्थिर रहता है, या घटता है, या बढ़ता है, या पहले घटता है फिर पुनः बढ़ता है। सही जवाब है या घटता है। अगला प्रश्न, धरातल पर एक डिग्री akshansh की दूरी निम्न में से किसके बराबर होती है? ऑप्शन है 11 किलोमीटर, 111 किलोमीटर, 21 किलोमीटर या 121 किलोमीटर। सही जवाब है 111 किलोमीटर। अगला प्रश्न।
भूमध्य रेखा के अतिरिक्त कौन सी अक्षांश रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है? तो दोस्तों यहाँ पूछा है भूमध्य रेखा के अतिरिक्त। आपके ऑप्शन है साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, साढ़े तेईस डिग्री साउथ, साढ़े छाछठ डिग्री नॉर्थ एवं साढ़े छाछठ डिग्री साउथ, या इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है इनमें से कोई नहीं, क्योंकि दोस्तों भूमध्य रेखा एक ऐसी रेखा है जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है। इसके अलावा कोई और दूसरी रेखा नहीं है जो पृथ्वी को दो बराबर भाग में डिवाइड कर दे। अगला प्रश्न, मकर रेखा अथवा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश वृत्त निम्न में से कहाँ से होकर गुजरती है? ऑप्शन है जिम्बाब्वे, मालागासी, भारत या ग्रीनलैंड। सही उत्तर है मालागासी। अगला प्रश्न, वह काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है क्या कहलाती है? ऑप्शन है भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा या इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है भूमध्य रेखा। तो भूमध्य रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है। वहीं पे अगर भारत को दो बराबर भागों में पूछे तो वो हो जाएगा कर्क रेखा। दोनों ही काल्पनिक रेखाएं हैं दोस्तों, ये भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न,
अक्षांश भूपृष्ठ पर भूमध्य रेखा के उत्तर या दक्षिण एक बिंदु की कोणीय दूरी है जो पृथ्वी के केंद्र से मापी जाती है, भूमध्य रेखा से मापी जाती है, कर्क रेखा या मकर रेखा से मापी जाती है या ध्रुवों से मापी जाती है। सही जवाब है भूमध्य रेखा से मापी जाती है। अगला प्रश्न, दोनों ध्रुवों को जोड़ने वाली वह काल्पनिक रेखा जो भूमध्य रेखा को समकोण पर प्रतिच्छेद करती है क्या कहलाती है? ऑप्शन है मध्याह्न, देशांतर, अक्षांश या इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है देशांतर। अगला प्रश्न, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? ऑप्शन है बेल्ट, गोरे, काले या समय पेटी। सही जवाब है गोरे। अगला प्रश्न, एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच कितना समय अंतराल होता है? ऑप्शन है चार मिनट, एक घंटा, पंद्रह मिनट या बारह घंटा।
सही उत्तर है चार मिनट। तो दोस्तों यहीं पर आज का क्वेश्चन समाप्त होता है। इसकी आपको सेकंड पार्ट जो है जल्दी मिलेगी। तो जिन लोगों ने भी अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए।